कि अलो बच्चों अंडरस्टेंड कोउषन फर्स्ट एंग्ट्रिय एंग्ट्रियुल्स फॉटेबल फार मेंकिंग इलक्ट्रो मैगनेट्स शुड्ध वाज़्यं वकुषन आपसे कहना चाहता कि इलक्ट्रोघ्नेटिक इलक्टो मैगनेट्स के लिए कौन सा मैटेरियल करता है उसमें अलग-अलग आप्शन में आपको रेटेंटिविटी और कोरिस्टिविटी के बारे में बात कर रहा है आपको समझाता हूं देखिए यह आपका जर्नली तो मैगनेटिक फील्ड प्येज कर्व है और बियच कर्व में जो है कुछ इस तरह का अ होता है एक साइकल है बच्चों मैं आपको बताऊं यह बात के लियर की है कि हाई रिटेंटीविटी एं लो कोडिशीविटी का मतलब क्या है ही रिटेंटीविटी का मतलब की हैbanon बच्चों अेलो बच्चों यह अन्द्रेस्टेंड कुशिप्शन पर्स्ट हिए के चाहता कि इलक्टो मेंगनेट जो आप बनाते हैं किली कौन सा मट्रेस सूट करेगा और उसके पास क्या प्रोपर्टी होनी जी तो बच्चो या हाई रिटेंटिवी या हाई कॉरिसिवीटिटी या लो कॉरिसिवीटी या फिर इस तरह से चाही रहे रहेगा तो मैं आपको figure के साथ और इसकी reason भी मैं आपको लिख कर समझाता हूँ बच्चों इसमें मैंने आपको एक figure बना के बताया है BH curve का इसमें जो small area जो छोटा loop दिख रहा है soft iron और soft iron जो है elektromagnet में के लिए use करने वाला एक बढ़िया material है और ये बड़ा जो loop जो है ये बड़ा area है और ये स्टील को represent कर रहा है तो हमें electromagnet के लिए क्या चाहिए हमें low retentivity का मतलब क्या होता देखिए कि जब हम हमने क्या है अगर कोई material है इसको हमने इसके चार्व तरफ solenoid में या current इसमें flow करी तो current flow होने के करण ये magnetize होगा अब क्या है जैसे ही मैं इस current को switch off करूं तो इसके आंदर का magnetization यानि कि electro magnet का magnetization क्या हो जाना चाहिए ये टेश्टर हो जाना चाहिए ताकि material अब कह सकते है नहीं switch off होने के बात है वो magnet नहीं है तो रिटेंटिविटी क्योंने चाहिए लो फिर बात आती है लो कॉरिसिविटी लो वैल्यू आफ रिवर्स magnetizing field intensity as required देखो बच्चों जब एच की ये magnetization हो चुका है अब अगर मैं इसका magnetization destroy करना चाहता हूं या खत्म करना चाहता हूं तो मैं इसमें अपोजिट डिरेक्शन में current flow करता हूं जिससे अपोजिट डिरेक्शन में इसमें magnetizing field गो generate होता है और वह मैंगनेट के अंदर के डाइपोल मोमेंट्स को रियलाइन करता है और उसके magnetic field को destroy करने का कोशिश करता तो यह value भी कम होनी चाहिए ठीक है बच्चों तो first option तो high retentivity and high corrosivity यह तो हो गया गलत second option low retentivity and low corrosivity बच्च में यह correct answer हो गया तो I hope understand it very well and all the best